पंदारक थानाक शेत्र के चिंतामंचिक गाउंब में एक महिला की मौत के बाद पुलिस ने शव को कबजे में लेकर बार के अनुमंडली अस्पताल में पोस्ट माटम कराया। पुत्री की मौत की खबर सुनकर परिजन अस्पताल पहुँचे जहां उन्होंने बताया की दहेच के चलते उसकी गला दबा कर हत्या कर दी गई है। आरोप लगाया की वह दहेच की मान करने लगा था। नहीं देने पर पुत्री के साथ मारपीड भी किया करता था। बता दें की मृतका का परिवार लखी सराय जिला के बीरूपूर थानाक शेत्र का निवासी है। परिजन काफी आक्रोशित दिख रहे थे। फिलहाल महिला के शब का पोस्ट माटम कराने के बाद परिजनों को सौंप दिया गया है। मृतका के पिता रंजीत पासवान द्वारा लिखित शिकायत में आरोप लगाया गया है कि उनकी बेटी के गला दबा कर हत्या कर दी गई है। जिसमें उसके पती सहित तीन को आरोपी बनाया गया है पुलिस मामले की चानबीन में जुट गई है। घरबाया उसे के पास गया उसको पास गया तो वहां से चल लेका चल लेकर एकल बीदा की करई कनदा आए। एस डश्या कि अब ज़कर है साम को पाँच बजे लेकराइए कि अरम रात में इसको को आरे की बूरा कि मार मार रहा है। क lleva कत दिया को मार रहा है। कि आ अन्कल ये बेटी से सांथ रहे हों भोड़े जायेंगी हम बहुड़े जाएंगी रात वहाहीं आताल जब बारे यक बजय हुआ मेरा बेटी कहा हम लाला घोटे मारदिया घोट और है उसी इसापोट कर रहा है सबध सुदी दने कर रहा है. अठाना भी मिल गया है. अच्छा आपका क्या दाम है है? हमको उसको सजाए जयना. मेरा नाम हे। मेरा नाम हरीना देबी. आपकी बैटी थे मैं– आपकी बैटी थे मैँ– पहली बैटी थे – कितने जर्ड ग害 ले शाधी है? है नहां मेज़ जनाई हो ताहिए हो तरह जो जो ताहिए